खाना तो मेरा बन के रेडी हो गया है, खीर भी बना ली है, जिसको जिसको खाना होगा वो खा लेगा। अब जाते हैं, चल के पूजा कर लेते हैं, आज पूजा के लिए लेट हो गए। लक्ष्मी बहू बेटा। हाँ माँ जी बताइए। बेटा ये बोल रहे थे कि बन गया हो खाना पीना तो पूजा कर लो, बहुत देर हो गई है, हमारी तो काबू नहीं है बेटा, बहुत तबीयत खराब है, तुम ही जाके कर लो। अरे माँ जी, हमने खीर भी बना दी, और पकौड़ी का नाम आ रहा है, सॉरी, पूड़ी भी बना दी, जो भी आपको खाना हो। कहो तो कूटू के आटा की हम आपको पकौड़ी निकाल दें, अगर खाएं तो बताइए। हमने सिंघाड़े की आटा की आपको पूड़ी तो बना दी है, खीर भी बना दी है, उसी में आज का काम चल जाता। हमने सोचा अगर आप कहेंगे तो हम पकौड़ी भी बना देंगे। अरे बेटा कौन खाएगा, देख तो रही हो हमारी तबीयत कैसी है, बोल नहीं पा रहे सही से, कोई नहीं खाएगा। वैसे भी ना तुम ज़्यादा खाती हो ना हम ज़्यादा खाते हैं, तो खाना बनाने कोई मतलब ही नहीं है। दादी भी व्रत है, सब कोई व्रत ही है। हमें तो बस बेटा थोड़ी चाय बना देना, पूजा कर लो पहले, सब कुछ डाल देना उसमें, थोड़ा थोड़ा लौंग इलायची अदरक, अदरक थोड़ा तेज करना, ठीक है? ठीक है माँ जी, हम बना देंगे आपके लिए चाय। आओ पहले पूजा कर लो बेटा, देखो जाके इतनी देर हो गई, अगर हमारी तबीयत सही होती तो अभी तक हम कर लेते। माँ जी जा ही रहे हैं, देवरानी जी को भी आना तो वो बोल रही थी कि हम साथ में पूजा करेंगे, हम उन्हीं का इंतजार कर रहे हैं, अगर वो आ जाए तो फिर साथ में मिलकर पूजा करें। अरे बेटा उसकी चक्कर में ना पड़ो, उसके लिए दिवाली दशहरा सब बराबर रहता है, सावन भादो एक रहता है, उसे पूजा पाठ से मतलब है क्या? वो टाइम पास करती फिरती रहती है, उसके चक्कर में ना पड़ो बेटा, देवी देवता वाला काम है, जाओ कर लो अच्छे से पूजा। ठीक है माँ जी, जा रहे हैं। अब जा रही है आपकी लक्ष्मी बहू माता रानी की पूजा करने। ये मत सोचना कि मैंने इतना लेट कर दिया है, लेट क्यों कर दिया है, सबके लिए खाना बनाना था क्योंकि पूरा घर व्रत है। अब जा रही हूँ, आज लेट भी जगी थी थोड़ा सा, इसलिए लेट हो गई हूँ। पहले पूजा कर लूँ फिर आपसे बात करती हूँ। आज जा रही हूँ पृथ्वी पे, देखती हूँ कौन कौन मेरी पूजा श्रद्धा से करता है। चलो वैसे भी आज भूख लगी है, भूख के ही बहाने चलते हैं। इस रूप में तो सब मुझे पहचान लेंगे। एक काम करती हूँ, अपना रूप बदल लेती हूँ, एक बुढ़िया का भेष बनाती हूँ, फिर चल के सबकी परीक्षा लेती हूँ। आज मेरा मौका है सबकी परीक्षा लेने का। माँ हूँ मैं, माँ तो इतना तो बनता ही है। जब पूरे दिन 24 आवर्स में अपने बच्चों की देखभाल करती हूँ तो उन 24 आवर्स में मैं एक दिन नहीं निकाल सकती क्या अपने बच्चों की परीक्षा लेने के लिए? देखती हूँ कौन पास होता है कौन फेल होता है। चलो फिर पृथ्वी लोक के लिए प्रस्थान करते हैं। सारा सामान हो गया ना पूरा?
हाँ जेठानी जी, मेरे हिसाब से तो सारा सामान आ गया है। अब चलिए पूजा शुरू करते हैं।
अच्छा चलो ठीक है, फिर अब पूजा की शुरुआत करते हैं। बोलो माता रानी की
जय।
अम्बे माँ आइए, जगदम्बे माँ आइए, मेरे भोजन का भोग लगाइए।
हे माता रानी पहाड़ों से जल्दी जल्दी नीचे आइए, हमारी जेठानी जी इतने प्यार से बुला रही है, उनके हाथों से थोड़ा खा के तो जाइए।
देवरानी जी पूजा कर रही हो या मजाक? हर वक्त मजाक के मूड में ना रहा करो, ठीक है? ये माता रानी आदि शक्ति है, समझ में नहीं आ रहा है क्या तुम्हारे? ढंग से पूजा करनी हो तो करो।
अरे देवरानी जी, अब हमने क्या कर दिया ऐसा? आप ऐसे क्यों बोल रही हैं?
अभी क्या बोल रही थी कि पहाड़ों से नीचे जल्दी उतर के आइए, जेठानी जी के हाथ से खा के जाइए। वो माता रानी आदि शक्ति है। तुम उनका मजाक बनाओगी क्या? एक पटक लगाएंगी ना तो जमीन पकड़ जाओगी, जिंदगी में उठ नहीं पाओगी।
अरे जेठानी जी, हमने ऐसा कुछ नहीं बोला है, ठीक है? वो भी माता रानी है, सब समझती हैं। जो आप ऊट पटांग बोल रही हो, हम पूजा कर रहे हैं। आपने क्या बोला? माता रानी आई है, आदि शक्ति आई है, कात्यायनी आई है, बगलामुखी आई है, मेरे भोजन का भोग लगाइए, यही बोल रही थी ना?
हाँ, हम भोग लगा रहे थे उनको, उनका आह्वान कर रहे थे। तो ऐसे भोग लगाते हैं क्या कि रख दिया उनके आगे और वो खा लेंगी?
तो हम कौन सा कह रहे हैं क्यों ऐसे खा लेंगी? बस उसी के लिए तो बोला है कि माता रानी जल्दी से आइए, जेठानी जी के हाथ से खा के जाइए। ये तो कितनी अच्छी बात है, बताइए।
अच्छा अच्छा चलो ठीक है, शायद हम ही से गलती हो गई होगी, चलो कोई बात नहीं, चलो करो पूजा।
अरे नहीं नहीं, हमें तो हरदम आप गलत ही ठहराती है ना, आज भी हम ही गलत है। बोल दो बोल दो, अम्मा जी को बुला दे।
अरे ठीक है, हम गलती मान रहे हैं, शायद हमें सुनने में धोखा हो गया। चलो ठीक है, गलती हो गई हमसे, चलो पूजा करो।
अरे कोई है घर में? अब ये कौन आ गया? पूजा करती टाइम आना है क्या किसी को? कौन है?
अरे हम है बूढ़ी दादी, हमें भूख लगी है, थोड़ा सा कुछ हो तो दे दो बेटा, रोटी दे दो, बासी वासी कुछ रखी हो तो।
अरे पता नहीं कोई बुढ़िया मर रही है बाहर, भूखी है, बूढ़ी दादी है। चलो आप पूजा करते हैं।
रुको एक मिनट, हम देख के आते हैं कौन है।
अरे जेठानी जी, आप ना बस यही देखती उगती रहना। अरे बुढ़िया है, कोई मांगने वांगने वाली है, इनके पास कोई काम धंधा तो है नहीं है, ये दे रही वो दे रही वो दे रही, बस चिटकती फिरती रहती है, मांग मांग के खाती है। और क्या काम है, सुबह से 10 बार खा ली होंगी। हमारा तो 9 दिन का व्रत है, बताइए। हमने पानी नहीं पिया, जब तक पूजा पूरी नहीं हो जाएगी तो पानी पीने को नहीं मिलेगा, तो उसके चक्कर में ना पड़ो। 10 बार खा के बैठी है वो, मर नहीं जाएगी, थोड़ी देर बैठी रहेगी तो, नहीं तो और कोई दूसरा द्वार देखेगी।
अरे कोई है, बहुत तेज भूख लगी है बेटा, दे दो खाने को। हाँ दादी है, हम आ रहे हैं, रुकिए।
मतलब जेठानी जी, आपको हमारी बात समझ में नहीं आई ना? वो सड़ी बुढ़िया बाहर से चिल्ला रही है तो है है कर रही है, पूजा करने में मन नहीं लग रहा है। वो बुढ़िया ना तुमको कुछ दे जाएगी, देंगी तो माता रानी ही देंगी ना।
माता रानी क्षमा चाहती हूँ जगदम्बे, मैं पूजा के बीच से उठ के जा रही हूँ। वो दादी भूखी है ना, उनको खाना दे के अभी आई, क्योंकि किसी को दरवाजे से भूखा वापस नहीं करना चाहिए, इसलिए माफ़ी चाहती हूँ। उनको खाना दे के तुरंत आके पूजा में बैठती हूँ, इसलिए मैं आपसे आज्ञा ले रही हूँ और मुझे क्षमा करें। अब तो सही है ना देवरानी जी, हमने तो मैया से गलती मान ली, वो हमें क्षमा कर देंगी, अब तो जा सकते हैं ना।
जेठानी जी, आपको कोई कितना भी समझा ले, है वो कुआं का मेढक होता है ना, जो कुआं में पड़ा रहता है, वो सोचता है हमारी दुनिया बस इतनी ही है। मुझे लग रहा है उसी की छोटी या बड़ी बहन होगी मेढक की, है ना? आपको ना अपनी ही जैसे लोग भाते हैं। चलो खैर, मुझे क्या करना है, जाओ जो करना हो, मैं तो पूजा कर रही हूँ, मुझे लगी है भूख।
देवरानी जी, आपको आज मैं एक हिंदी में बात समझा दूं। कहते हैं कर भला सो हो भला। हमारे दरवाजे पे अगर कोई भूखा व्यक्ति आया, अगर हम उसे भूखा ही वापस कर देंगे तो ये सामने माता रानी बैठी हुई हमारी पूजा स्वीकार करेंगी? बताइए किस ग्रंथ में लिखा है, जरा पढ़ के बताना है कि तुम्हारे दरवाजे पे कोई आए तो उसको भूखा झूठा जैसा भी हो उसको वापस कर देना और फिर भगवान के आगे आरती लेके खड़ी हो जाना, तो तुम जो चाहोगी वो मिल जाएगा। कहाँ लिखा है? एक चीज़ और बता दूँ, पूजा करो मत करो, दूसरों की मदद करो, दूसरों के बारे में अच्छा सोचो। पूजा करने से ज़्यादा फल ना मिले तो बता देना हमको। और शायद अभी मैं ज़्यादा बात करने के लायक नहीं हूँ, क्योंकि मेरे पास और भी काम है, पूजा भी करनी है, दादी को खाना भी देना। वो बेचारी भूखी बैठी चिल्ला रही है, पहले मैं उनको खाना दे दूँ फिर मैं बात करती हूँ तुमसे, ठीक है?
जाइए, जो आपको दिखाई दे सो वो कीजिए, हमें पूजा करने दीजिए बस। और अगर ऐसा ही होता होता ना कि गरीबों को पालने से और पुण्य कर्म करने से, परोपकार करने से भला होता ना, तो भगवान क्यों कोई पूछता।
तुमसे कब भगवान ने कह दिया कि तुम हमें पूजो? हैं? किस भगवान ने किसको आके बोला, किस इंसान से बोला है बताओ जरा कि हमें पूजो? कि तुमसे आके बोले थे कि हमारी पूजा करो? क्यों करती हो तुम, मत करो। हमारा मन होगा हम करेंगे, नहीं मन होगा नहीं करेंगे। वो थोड़ी ना कहने आएंगी, हमारा तो जो मन होगा वो करेंगे। तुम फर्जी में अपना टाइम वेस्ट कर रही हो, तुमने व्रत क्यों रखा है बताओ? खैर तुमसे कौन बकवास करे। हाँ दादी बताइए। अरे बेटा हमको बहुत तेज भूख लगी है, कुछ खाने को हो तो दे दो, सुबह से कुछ ना खाया है ना पिया है, बहुत तेज भूख लगी है। अच्छा दादी रुकिए, लाती हूँ अभी।
बेटा मैं क्या कह रही थी कि मुझे बाहर बहुत धूप लग रही है, हवा तेज चल रही है, मैं सोच रही हूँ कि तुम अपने अंदर घर के मुझे बैठाल के खाना खिला दो तो अच्छा रहेगा।
कोई बात नहीं दादी, ये कौन सी बड़ी बात है, चलिए मैं अंदर खाना खिला देती हूँ आपको, आइए।
ये जेठानी जी दादी को खाना देने गई है, ये बना के उसको अपने हाथ से खिलाने गई है, कुछ समझ ही में नहीं आ रहा है। चलो चल के देखूं जरा क्या कर रही है, वरना तो वो तो वहीं से पक्के रह जाएंगी, पूजा अधूरी पड़ी रहेगी। बताइए आप लोग ही, ऐसे पूजा के बीच से कोई उठ के जाता है क्या? ये मेरी जेठानी जी का ना कोई नियम संयम नहीं है, बीच पूजा से उठ के भाग गई और दादी को खाना देने के लिए। वो सुबह से खाई पिए चमक घूम रही है और हमारी जेठानी जी को चूतिया बना दिया, वो चिपकी पड़ी है उसी बुढ़िया से। चलो बुला के लाऊं, ऐसे क्या होगा।
दादी आप इस चारपाई में बैठिए और मैं आपके लिए अभी खाना लेके आई। ठीक है बेटा, ठीक है। ठीक है दादी, आप यहीं बैठना, मैं अभी आई। ठीक है बेटा। माँ जी जल्दी आओ। बेटा लक्ष्मी उठो, हम तुम्हारे लिए ही आए हैं, किसी को मत बुलाओ। आओ हमारे पास आओ, हमें बहुत भूख लगी है, लाओ, हमें लड्डू बहुत पसंद है। जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी, हे माता रानी, हे माता रानी, हे मैया, हे जगदम्बे, मेरा प्रणाम स्वीकार करो। जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी।
जेठानी जी ये ऐसे क्यों लेटी हैं? वो दादी को खाना देने आई थी, दादी कहाँ गई? जेठानी जी उठो, ऐसे क्यों लेटी हो?
अरे बेटा शायद वो थक गई है, नींद की वजह से वो सो गई, हमको भी खाना नहीं दे पाई, देखो वहीं पड़ा है, जगा लो, शायद सो रही है।
दादी आप अभी तो यहाँ थी नहीं, कहाँ गई थी?
हमें बेटा बाथरूम लगी थी तो वहीं गए थे।
अच्छा चलो ठीक है, होगा, क्या करना है मुझे। यहाँ पे लेटे लेटे क्या कर रही थी? वो दादी को खाना देने आई थी कि दादी की डंडौते भरने आई थी?
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है पता है, आज मुझे माता रानी साक्षात दर्शन दिए। वो दादी वादी कोई नहीं था, वो माता रानी थी, देवरानी जी माता रानी थी वो।
अरे जाओ जेठानी जी, थोड़ा धीरे बोलो, आराम से, कोई बाहर वाला ना सुन ले। दीवारों के कान होते हैं, जानती हो? इस कलयुग में माता रानी दर्शन देंगी, वो भी आपको। कभी तो उनकी पूजा पाठ नहीं करती और आपको दर्शन देंगी।
तुम्हारी कसम देवरानी जी झूठ नहीं बोल रही है, यहीं पे बैठी थी वो जो बूढ़ी दादी थी ना, वही थी माता रानी।
वो सड़ी बुढ़िया, वो तो मुझे कहीं से माता रानी नहीं दिख रही थी, घिनाई पे नहीं लग रही थी, यही बैठी थी चिटकी। मैंने तो उसको देखा है, वो कहाँ से माता रानी लग रही थी? <laughs> अरे जेठानी जी, मुझे लगता है तुमको ना दिन में भी नहीं दिखाई देता, रात में तो देता ही नहीं, दिन में भी नहीं सही से दिखाई देता। थोड़ा इलाज उलाज करा लीजिएगा, सही हो जाएंगी।
अरे देवरानी जी हम सच में सही बोल रहे हैं, अब बताओ तुम्हारी कसम खा ली है, तुम्हारी कसम हम कभी झूठ खाएंगे क्या?
देखिए तो आप लोग मेरी जेठानी जी को, मुझे लग रहा है इनको दिन में चांद तारे नजर आते हैं और इनको माता रानी भी नजर आ गई है। इनने खेल तमाशा समझा है कि वो कहीं भी पहुंच जाएंगी और फिर ऐसे घर में वो क्यों आएंगी? <laughs> जेठानी जी को माता रानी मिल गई। अब चलो माता रानी अगर मिल भी गई है तो पूजा भी कर लो, ये थोड़ी ना कह गई होंगी कि अब तुम्हें पूजा करने की जरूरत नहीं है।
हम जा रहे हैं, हम खुद कर लेंगे पूजा, तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। वैसे एक चीज़ बताएं देवरानी जी, किसी के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए।
कैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए, मतलब क्या है? अच्छे से समझा जरा, हम समझे नहीं।
यही जो तुम मेरे साथ कर रही हो, मजाक उड़ा रही हो मेरा।
ओ तो ये बात है, सही बात है, आपको माता रानी ने दर्शन दिए, अब आज का आपका मजाक नहीं उड़ाएंगे। आप तो धन्य औरत हैं, आपको माता रानी ने दर्शन दे दिए।